नमस्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल गुरु बाबा परमार में आपका स्वागत है आए आज हम जानेंगे कुछ मेडिकल के सोट टर्म सब्द जिन को एब्रिविएशन बोलते हैं जो डोक्टर परिचे पे लिखते हैं और डी बीडी उनका क्या मतलब होता है आए हम के बारे में संचिप्त में जानते हैं जानने से पहले अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे जो भी न्यू वीडियो आता है उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो उसके लिए आप वेल मतलब भोजन के बाद दवाई लेना है एडी मतलब अल्टरने डे एक दिन छोड़कर दवाई लेना है जो भी डॉक्टर एडी लिखता है पर्चे पर उसका मतलब होता है अल्टरने डे मतलब एक दिन छोड़कर दवाई लेना है बीडी बीडी सिंड डाई मतलब दो बार में दो बार दवय लेना है तेड टिस्ट का मतलबomas upload I दिन में 3 भार दवय लेना थी टाइम स захोणं मतलब सोते समय सोते समय because मैहर लेना है डोल्ट हो नीट अफय को मतलब मतलब रह। एकपन दिन मैं OD मतलब केवल दिन में एक बाल लेना है OM, Omni Man, मतलब Every Morning, रोज सुबा लेना है Every Morning ON, Omni Noct, मतलब Every Night, रोज रात को, फिरती दिन रात को PRN का मतलब Pro, Ray Not, मतलब जब जरुरत हो तब When Necessary PRN का मतलब जब जरुरत हो तब लेना है QDS, मतलब Four Times Each Day, पिरती दिन दिन में चार बार लेना है QDS का मतलब QDS, उसका मतलब होता है दिन में चार बार SOS का मतलब होता है, जब जरुरत हो तब लेना TSF, TSF, T-Spoon Full, मतलब T-Spoon एक लिक्विट फॉर्म नहीं होता है Syrup, उसको T-Spoon से बोलता है 5 ml T-Spoon मतलब होता है 5 ml, केपसूल, केप का मतलब होता है केपसूल, TAB, टेप मतलब टेबलेट, SYR लिखाएगा डॉक्टर नहीं, तो उसका मतलब होता है Syrup, जब लिक्विट फॉर्म में रहता है State, State मतलब Emergency Drug है अपने Injection के बारे में बताता हूँ आपको SC मतलब Subtutinus, तो अच्छा के नीचे दिया जाता है IM मतलब Intramuscular, मासपेसी में लगता है IV मतलब Intravenus, नस में Injection लगता है तो ये तीन जो प्रकार है, वो Injection के प्रकार है अब दोस्तों, UNG, UNG मतलब होता है Ointment, जो मलम रहता है उसको डॉक्टर लिखता है UNG, Rx recipe मतलब Prescription, TIW सब्सक्रे में तीन बार जी तो मैंने आपको जैसे बता रहा है भी, कि इस प्रकार अगर कोई डॉक्टर लिखता है तो आप खुद समझ सकते हैं कि आपको डॉक्टर ने किस हिसाब से दवाई गोली लिखी है, किस हिसाब से लेना है, कितने टाइम लेना है यह आप खुद देखके समझ सकते हैं उसके Prescription में अगर मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, कमेंट, सेयर जरूर कीजेगा और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलिएगा नमस्कार दोस्तो